यह खुशी के लमें है शे बठाई के लमें है भारत ने ग्रेंट ब्रिटन को हराया है एस्टो टर्फ वाली होकी में ओलम्पिक्स में खेलते हुए पहली बार हराया है और 1975 के बाद पहली बार सेमी फाइनल में टगय बना ली है कि में भाद में इस्टेल कुछ कहने को नहीं दर शक बीद गए 50 साल हो गए संवी फाइनल में भारत नहीं खेला है के जिहाँ यह सच है भारत संवी फाइनल में प्रवेश कर चुका है अलंइंपिक खेलों के टोक्यो 2020 के सेमी फाइनल लाइन अप में आखरी टीम होगी भारतियर मेंस हौकी टीम मुबारक श्रीजेश, मुबारक हर्मन, मुबारक गुर्चंट, दिलपीत, जिन्हों ने इसमातपूर्ण मुकाबले में गोल किये मुबारक टीम इंडिया, और मुबारक भारत, और मुबारक पूरे के पूरे हमारे हौकी समर्थक, जिन्हों ने ऐस्टेलिया के खिलाफ मिली, उस खराब हार के बावजूद, अपना होसला नहीं खोया, अपना विश्वास नहीं खोया, और उसी समर्थन की बतौलत दशकों बाद ये स्कोर लाइन दिखने को मिली है इसको कैद कर लीजिए तीन एक से भारत ने ग्रेट बिटन को हराया है गुर्जंट ने गोल किया धिलप्रीद ने गोल किया और आखरी गोल सही समय पर आया हार्दिक सिंग किस्टिक से ये बदाईयां ये मुस्कुराच बरकरार रह बेल्जियम में खेलेगी बेल्जियम के खिलाफ खेलेगी अब टीम इंडिया सेमी फाइनल रियो से एक कदम उपर गई है भारत की पुरुष होकी टीम और रियो से एक कदम उपर भारत की महिला होकी टीम भी गई है ये प्रदर्शन दिल चीत निल लेने वाला है बिटन के ग्रेट प्रिटिंग के लिए एक बहुत ही सुनेरा मौका दा वहां पर जो उन्होंने कंवर्ट किया